खुचलानी किचन एन फैन गैलरी केवल राम चुराहे परस्तित है जहां पर आपको समी परकार के पंके, चिमनी, सहित, गैस, सूला और किचन से सम्मंदित पूरी रेंज मिल जाएगी एक बार आप विजिट करें अत्वादिये के नमबर पर संपर करें मद्य परदेश के खंडवा के कोतवाली थाने के अंतरगत आने वाले, कोडिया हनुमान मंदिर के पास रहने वाले, एक परिवार ने आज कोतवाली थाने में अपने बहु की गुमशुद्गी की रिपोर्ट दर्ज कराई, साथी साथ उनने यह भी लिखवाया कि मुंदी में एक गमी में गए थे, इस दोरान जब एक घर लोटे, तो उनकी बहु घर पर नहीं थी, घर से पूरा सामान भी लेकर गई है, जोलरी भी लेकर गई है, और उनके पडोस्क में रहने वाले एक युवक ने बताया कि उनकी बहु को उसने रिल्वे स्टेशन पर बैक के साथ परिवार को इस मामले में कई तरह की आशंका है, फिलाल पुलिस ने इस मामले में गुमशुद्गी दर्च की है, आपको बता दें, जो महिला है, बहु है घर की, उसका नाम मौनीका पती रहुल है, और परिवार बालों ने उनके साथ ससूर ने कोटवाली थाने में यह लि परिवार बालों के कथन के आधार पर गुमशुद्गी दर्च करने के बाद जब महिला दस्तियाब हो जाएगी, उसके भी कथन लिये जाएगे, और उसके बाद जब मामला जांच में जो भी सामने आएगा, पुलिस उस पर आगे की कारवाई करेगी, इस तरह की बात कोट कोटवाली थाना प्रभारी बलजी चिंग विसेद ने बताई, फिलाल इस मामले में गुमशुद्गी कोटवाली थाने में दर्च कर ली गई है, जो मौनिका है, उनके ससूर है, वह सरकारी अधिकारी के ड्राइवर हैं, और वह आज कोटवाली थाने में पहुंचे थे उनकी बहु घर पर नहीं थी, आठ महीने पहले शादी होई थी, ऐसा उनका कहना है, और किसी प्रकार का कोई विवाद नहीं था, इस मामले में कोटवाली थाना प्रभारी की बात आपको सुनवाते हैं कि महीला के गायब होने का मामला आया है, कि महीला अचानक घर से गायब हो गई और गहने बगर लेकर गई है, इस तरह कारूप भी सुसरान वालों लगाए, सर क्या है पूरी स्टोरी? कोडिया हनुमान निवासी परिवार जनों ने आपने बताया है कि उनकी बहू घर पर नहीं है, वो सुबह किसी गमी के कारेकरम में हुंदी गए हुए थे, जब घर पर आय तो उनकी बहू घर पर नहीं मिली, इस संबन्द में प्रतंदस्टिया हमारे द्वारा जो है, महील महीला के गमशुद्गी की रिपोर्ट दर्जी कर ली गई है, जो भी परिवार बातें बता रहा है कि जो भी सामान होगे रहे ले गई है, उस संबन्द में गमशुद्गी में जो भी तथ्या आएंगे, महीला के दस्तियाबी होने पर जो भी फैक्ट्स आएंगे, उसके अ को जासी जाएंगे, उसके बादे है